मॉर्निंग फ्रेंड्स, कंज्यूमर Electronics में आपका स्वागत है। आज हम यूनिट टू शुरू करेंगे डिजिटल ऑडियो फंडामेंटल्स। तो उसमें सबसे पहले हमारे <clears throat> बता दें, इसमें तीन टॉपिक में हम डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक है digital audio, audio as data and signal. Basically digital audio, audio तो सबसे पहले टॉपिक है डिजिटल ऑडियो, या इसे कह सकते हैं audio as data and signal. मतलब हम किसी <clears throat> जो ऑडियो है उसको डिजिटल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। बेसिकली ऑडियो हमारा क्या है, एनालॉग सिग्नल है। जो हम साउंड, जो बेसिकली साउंड की बात कर रहे हैं, तो वो क्या है, बेसिकली एक मैकेनिकल सिग्नल है जो प्रेशर के रूप में एयर में कंपन उत्पन्न करता है। अब उनको हमें ऑडियो सिग्नल के रूप में प्रदर्शित करना है, प्लस डिजिटल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। तो उसको कैसे देखते हैं, इसकी बेसिक के बारे में हम इसमें बात करेंगे। डिजिटल ऑडियो का तात्पर्य उस साउंड से है जिसे डिजिटल फॉर्म में रिकॉर्ड या कन्वर्ट किया गया हो। बेसिकली हमें साउंड को डिजिटल फॉर्म में रिकॉर्ड करना है या उसे कन्वर्ट करना है। तो डिजिटल ऑडियो सिस्टम में एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो कि साउंड को व्यक्त करता है को ADC, analogue to digital converter की सहायता से डिजिटल साउंड में कन्वर्ट किया जाता है। इसके लिए पीसीएम पल्स कोड मॉड्यूलेशन का यूज़ किया जाता है। इसका मतलब क्या है, बेसिकली हो क्या रहा है, हमारे पास जो साउंड है उसको डिजिटल फॉर्म में स्टोर करना है या कन्वर्ट करना है या रिकॉर्ड करना है। ठीक है, जैसे सीडी वगैरह में हमारी डिजिटल साउंड फॉर्म में रिकॉर्ड रहती है साउंड, ठीक है, डीवीडी वगैरह में। तो उसमें <clears throat> हो क्या रहा है, हमारे पास जो ऑडियो है वो बेसिकली मैकेनिकल, जो हमारे साउंड है वो मैकेनिक एक प्रेशर सिग्नल है, एकॉस्टिक सिग्नल है, उसको <clears throat> हमने माइक्रोफोन की हेल्प से क्या किया, हमारी जो साउंड सिग्नल का उसको ऑडियो सिग्नल में कन्वर्ट, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया, मतलब ऑडियो सिग्नल में कन्वर्ट किया। बेसिकली एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल मतलब साउंड को ही व्यक्त कर रहा है वो माइक्रोफोन के द्वारा एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल में माइक्रोफोन द्वारा कन्वर्ट हो गया है। अब वो एनालॉग सिग्नल है। अब हमारे पास इससे पहले कुछ सब्जेक्ट में हमने बहुत ध्यान से पढ़ा था कि एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करना है तो एडीसी यूज़ करेंगे, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। उसके कई टाइप भी हमने पुराने सब्जेक्ट्स में पढ़े हुए हैं। तो उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं कि हम पीसीएम पल्स कोड मॉड्यूलेशन का यूज़ कर सकते हैं। मतलब पल्स की हेल्प से एक एनालॉग सिग्नल की सैम्पलिंग करेंगे, फिर क्वांटाइजेशन करेंगे, एनकोडिंग करेंगे। तो हमने क्या कर लिया, ये एक जो है साउंड थी, साउंड को एनालॉग सिग्नल, एनालॉग सिग्नल में मतलब ऑडियो सिग्नल में कन्वर्ट किया, जो कि बेसिकली एक एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल है। उसको ADC analogue to digital converter की हेल्प से डिजिटल साउंड में कन्वर्ट किया जाता है। इसके लिए हम पीसीएम पल्स कोड मॉड्यूलेशन का प्रयोग कर सकते हैं।
डिजिटल ऑडियो सिग्नल को कंप्यूटर, इसमें एडवांटेज क्या रहता है कि डिजिटल ऑडियो सिग्नल को हम कंप्यूटर की हेल्प से हेल्प से रिकॉर्ड, एडिट, मॉडिफाई या कॉपी किया जा सकता है। मतलब उसको <clears throat> रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं, थोड़ा बहुत कट करना हो या दो वीडियो को, दो ऑडियो को ऐड करना हो, मॉडिफाई भी कर सकते हैं और उसकी दूसरी कॉपी भी बना सकते हैं। क्योंकि एनालॉग को मान लिया कोई है तो उसमें कॉपी करेंगे तो उसमें प्रॉब्लम क्या रहती है, नॉइज़ प्रोड्यूस और ज़्यादा हो जाता है, डिजिटल में ऐसा नहीं होता है। तो कंप्यूटर जैसे भी ऑडियो प्लेबैक मशीन या फिर अदर डिजिटल टूल भी यूज़ कर सकते हैं। तो डिजिटल ऑडियो सिग्नल्स को कंप्यूटर या ऑडियो प्लेबैक मशीन या अन्य डिजिटल टूल की हेल्प से रिकॉर्ड, एडिट, मॉडिफाई या कॉपी किया जा सकता है। एनालॉग सिग्नल में ऐसा नहीं होता है, होता है तो उसमें क्या होता है, नॉइज़ प्रोड्यूस हो जाता है यदि कॉपी करते हैं तो। इस साउंड जो कि इस समय क्या कन्वर्ट हो गई है, डिजिटल ऑडियो में, को सुनने हेतु इसे एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। मतलब यदि हमने अब प्लेबैक करना है, हमारे पास डिजिटल साउंड है, तो वापस हमें पहले सुनने के लिए क्या चाहिए, बेसिकली साउंड सिग्नल चाहिए। लेकिन पहले डिजिटल से क्या आएँगे, एनालॉग में आएँगे, एनालॉग से फिर साउंड में आएँगे। मतलब डिजिटल से पहले एनालॉग में लाने के लिए डीएसी यूज़ करेंगे, और एनालॉग जो सिग्नल है हमारा बेसिकली इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, उसको सुन तो सकते नहीं, तो उसे क्या करेंगे, माइक का यूज़ करेंगे। माइक की माइक का उल्टा पार्ट, माइक का काउंटर पार्ट लाउड स्पीकर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली साउंड जो है डिजिटल साउंड है, उसे सुन नहीं सकते, उसे पहले एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेंगे और उसको फिर लाउड स्पीकर के द्वारा साउंड में कन्वर्ट करेंगे। तो इस साउंड डिजिटल ऑडियो को सुनने हेतु इसे एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल में एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं डीएसी डिजिटल एनालॉग कन्वर्टर का प्रयोग करके। फिर audio amplify audio power amplifier तथा लाउड स्पीकर का यूज करके साउंड को रिप्रोड्यूस किया जा सकता है। Other components of digital audio system क्या क्या होते हैं, कंप्रेशन, स्टोरेज, प्रोसेसिंग और ट्रांसमिशन। इनके बारे में बाद में थोड़ा ब्रीफ में पढ़ेंगे कि what is compression, what is processing. Compression and expansion के बारे में बाद में पढ़ेंगे थोड़ा ब्रीफ में। अदर कंपोनेंट है ये, कंप्रेशन होता है, प्रोसेसिंग होती है, ट्रांसमिशन होता है, स्टोरेज होता है। तो हम बेसिकली ये समझ रहे हैं कि हमने साउंड सिग्नल था उसको माइक की हेल्प से पहले इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया, फिर एडीसी की हेल्प से उसे डिजिटल में कन्वर्ट किया, उसे स्टोर कर लिया, और उसका फ़ायदा क्या है, उसे रिकॉर्ड, एडिट, मॉडिफाई या कॉपी किया जा सकता है। फिर बेसिकली उसके बाद में हम यदि उसे सुनना चाहते हैं कभी भविष्य में या फिर उसके बाद, तो <clears throat> हम उस साउंड को जो डिजिटल साउंड है पहले एनालॉग में कन्वर्ट करेंगे एडीसी की हेल्प से। एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर्स काफ़ी अवेलेबल होते हैं अलग अलग टाइप के, और उसके बाद उस एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल को लाउड स्पीकर या पावर एम्पलीफायर पावर एम्पलीफायर से एम्पलीफाई कर लेंगे, क्योंकि उसका एम्पलीट्यूड बहुत कम होगा, पावर बहुत कम होगी, तो ऑडियो पावर एम्पलीफायर और लाउड स्पीकर की हेल्प से जो हम उसको रिप्रोड्यूस करेंगे, साउंड में कन्वर्ट कर लेंगे। ऑडियो पावर एम्पलीफायर वगैरह देखने के लिए हम इसमें मेरे चैनल में ही ई डी सी का एक चैनल चल, सब्जेक्ट चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट, यदि आप रिवाइज करना चाहते हैं तो उसमें भी देख सकते हैं। और सभी तरह की लेटेस्ट वीडियो के लिए आप, मैं एक बार फिर याद दिला दूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो ईजिली मिल सकें।
और डिजिटल ऑडियो सिस्टम के अन्य कंपोनेंट क्या क्या हैं? कंप्रेशन, स्टोरेज, प्रोसेसिंग और ट्रांसमिशन। इसके एडवांटेज क्या हो सकते हैं? एडवांटेज तो हमने देख लिए हैं बेसिकली। एक बार फिर पॉइंट वाइज यदि एग्जाम में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? मैनिपुलेशन आसान होता है, स्टोरेज आसान होता है। मैनिपुलेशन बेसिकली उसमें एडिट मॉडिफाई करना आसान होता है। स्टोरेज, ट्रांसमिशन और रिट्रीवल। रिट्रीवल का मतलब प्लेबैक करना उसको आसान होता है, पुनः प्राप्त करना। ट्रांसमिशन भी ईजी हो जाएगा। और इनफाइनाइट कॉपी बनाई जा सकती है without degradation of quality and loss of signal. जैसे कि एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल में क्या होता है, वहाँ पर आपकी कॉपी बनाते समय नॉइज़ प्रोड्यूस हो जाएगा। तो इसमें क्या है, ऐसा नहीं होता है, इसमें कोई भी सिग्नल का लॉस नहीं होगा और कोई भी क्वालिटी डिग्रेड नहीं होगी। उसके <clears throat> quality degrade किए बिना और किसी भी तरह का सिग्नल में लॉस हुए बिना इनफाइनाइट कॉपी बनाई जा सकती हैं। तो एप्लीकेशन क्या है, एक एप्लीकेशन तो इसकी बहुत सारी एग्जांपल के रूप में, जैसे digital audio and online distribution system की हेल्प से बहुत सारी कंपनीज क्या है, डिजिटल साउंड फाइल्स को इंटरनेट के माध्यम से कंज्यूमर को बेच सकती हैं। जैसे कि आपकी म्यूजिक फाइल है, साउंड फाइल है, ये आपकी बेसिकली कंपनी द्वारा डिजिटल साउंड फाइल के रूप में इंटरनेट के माध्यम से बेची जा सकती हैं, जो कि डिजिटल ऑडियो और ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की हेल्प से। मतलब जो आपकी डिजिटल ऑडियो हैं वो कैसे भेजी जाएंगी, digital sound file sound file के रूप में। इंटरनेट में बहुत सारी अवेलेबल रहती हैं डिजिटल साउंड फाइल, जैसे म्यूजिक आप सुनते हो, साउंड सुनते हो, तो वो सब क्या है, इसकी एप्लीकेशन है। ठीक है, thank you.